नमस्कार विद्यार्थियों, हम अपने पिछले वीडियो के अंतर्गत मृदा के निर्माण तथा विभिन्न प्रकार की मृदा के वर्गीकरण के बारे में अध्ययन कर चुके हैं। इस वीडियो के अंतर्गत हम मृदा संगठन तथा इसका वनस्पति पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसके बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। मृदा संगठन जिसके बारे में हम पूर्व के वीडियो में अध्ययन कर चुके हैं। मृदा एक एकल इकाई नहीं होकर के हम ये कह सकते हैं कि मृदा अनेक घटकों का एक जटिल है, जिसके अंतर्गत सिर्फ मृदा के घटक ही नहीं बल्कि उसके अंतर्गत मौजूद मृदीय वातावरण में मौजूद सजीव घटक भी साथ में शामिल होते हैं। और ये पूरा पूरा जो मृदीय वातावरण जिसके अंदर मृदा के घटक और सजीव होते हैं मिलकर के हम ये कह सकते हैं कि एक सॉइल कॉम्प्लेक्स का निर्माण करते हैं, जो कि वनस्पति के जीवन निर्वाह के लिए एक आवश्यक वातावरण प्रदान करते हैं। किसी भी स्थान की अगर मिट्टी यानी मृदा नमूना है उसका अध्ययन किया जाए तो उसमें हमें कई मृदीय घटक दिखाई पड़ते हैं। इसके अंतर्गत जो मुख्य है वो है सबसे पहले खनिज पदार्थ। खनिज पदार्थों का निर्माण जो होता है वो चट्टानों के अपक्षय की घटना के फलस्वरूप होता है। और मृदा में हमें विभिन्न प्रकार के खनिज कण अलग-अलग परिमाप में देखने को मिलते हैं। यह खनिज कण अपने साइज के अनुसार छोटे बड़े होते हैं, जिसका मृदा विज्ञान की अंतर्राष्ट्रीय संस्था द्वारा 1927 में एक वर्गीकरण प्रस्तुत किया गया है। उसके अंतर्गत इन खनिज कणों को के आकार के आधार पर मृदा को अलग अलग प्रकारों में बांटा गया है। इसके नेक्स्ट जो होता है मृदा के अंतर्गत वो कार्बनिक पदार्थ होते हैं। कार्बनिक पदार्थ से हमारा तात्पर्य है कि पेड़ पौधे, जानवरों के जो मृत जानवर होते हैं उनके अवशेष इत्यादि मृदा में मुख्य कार्बनिक पदार्थों के स्रोत होते हैं। पौधों एवं जंतुओं के मृत अवशेषों के विघटन के फलस्वरूप जो कार्बनिक पदार्थ मृदा को प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट है मृदा जल। मृदा जल बात करें तो मृदा कणों के बीच है जो कुछ जल की मात्रा पाई जिसे हम मृदा जल कहते हैं। मृदा वायु, मृदा कणों के बीच में रिक्त स्थानों पर पाई जाने वाली वायु को मृदा वायु या मृदा वायुमंडल के नाम से जाना जाता है। मृदा जीव मृदीय वातावरण में पाए जाने वाले सजीव मृदा जीव, जिसके अंतर्गत सूक्ष्म जीव और केंचुए, आपके घोंघे, जीवाणु इत्यादि सभी है जो इसके अंतर्गत शामिल है। मृदा तापक्रम, तापक्रम की हम अगर बात करते हैं तो मृदा के अंतर्गत अलग-अलग स्तर पर अलग-अलग तापक्रम देखने को मिलता है। ये मृदा तापक्रम मृदीय जीवन को सुचारू रूप से संपन्न होने के लिए आवश्यक होता है। मृदा क्रिया मृदा के अंदर मृदीय जीवों के द्वारा की जाने वाली क्रियाएँ, जैसे नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणुओं के द्वारा मृदीय वायुमंडल में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करना, अपघटनकारी जीवाणु द्वारा जटिल कार्बनिक पदार्थों का सरल कार्बनिक पदार्थों में अपघटन इत्यादि सभी प्रकार की जैविक क्रियाएँ, इसके अलावा कुछ है जो भौतिक क्रियाएँ और रासायनिक क्रियाएँ भी है जो मृदा क्रियाओं के अंतर्गत आती है। अब हम सबसे पहले देखते हैं खनिज पदार्थ। खनिज पदार्थ की हम बात करें तो हमने कहा था खनिज कणों के आकार के आधार पर मृदा का वर्गीकरण किया गया है। जब खनिज कणों का आकार दो मिलीमीटर से अधिक व्यास का होता है तो उसको हम कंकड़ बोलते हैं, और दो मिलीमीटर से कम लेकिन पॉइंट दो मिलीमीटर तक व्यास के कण होते हैं तो उसको मोटी बालू या बालू कहते हैं, और पॉइंट दो मिलीमीटर से कम लेकिन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो दो मिलीमीटर तक अगर साइज के छोटे कण होते हैं तो उसको हम बारीक बालू कहते हैं, और पॉइंट ज़ीरो दो मिलीमीटर से कम और पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो दो मिलीमीटर तक व्यास के मृदा कणों को हम मृत्तिका या सिल्ट कहते हैं, और पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो दो मिलीमीटर से कम साइज के जो कण हैं उनको हम चिकनी मिट्टी या क्ले कहते हैं। मृत कार्बनिक पदार्थ। मृदा में मृत पेड़ पौधे और जंतुओं के अवशेषों के सड़ने और गलने तथा इन पर सूक्ष्म जीवों द्वारा निरंतर विघटन से लगातार कार्बनिक पदार्थों का निर्माण होता रहता है और ये कार्बनिक पदार्थ मृदा में मिलते रहते हैं। इस क्रिया में सहयोग करने वाले मुख्य जीवों के अंतर्गत जीवाणु एवं कवक प्रजातियां मृदा के अंदर पाई जाती है। पृथ्वी की सतह पर प्राणियों, इसके अंतर्गत पौधे और जीव दोनों आते हैं कि मृत भागों के द्वारा निरंतर ऊपरी परत पर जमा होता रहता है और इन मृत पादप व जंतु भागों पर जैविक अपघटन क्रिया के द्वारा इनका निरंतर अपघटन होता रहता है। मृत कार्बनिक पदार्थों के जमाव को हम लीटर कहते हैं, यानी मृत कार्बनिक पदार्थ होते हैं जो पृथ्वी की सतह पर इकट्ठे रहते हैं उसे लीटर कहते हैं। लीटर का आंशिक रूप से विघटन होने पर लीटर डफ में परिवर्तित परिवर्तित हो जाता है और बाद में डफ जो होता है उस पर और अधिक सूक्ष्म जीवों की अभिक्रिया से वह ह्यूमस में बदल जाता है। और ह्यूमस जो होता है उसके अंदर से खनिज पदार्थों का स्राव या ऐसे कह सकते हैं कि ह्यूमस से खनिज पदार्थों की मुक्ति होती है। और इस प्रक्रिया में ह्यूमस से खनिज पदार्थों की मुक्ति की प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड, अमोनिया एवं हाइड्रोजन सल्फाइड जैसी गैसों की मुक्ति होती है। तो अगर हम इस प्रकार से देखें तो पेड़ पौधों और जंतुओं के मृत अवशेषों के जैविक अपघटन द्वारा ह्यूमस निर्माण की प्रक्रिया को ह्यूमिफिकेशन एंड ह्यूमस से जो खनिज लवणों का निर्माण होता है या ह्यूमस से खनिज लवणों की जो मुक्ति होती है उसको हम मिनरलाइजेशन या खनिजीकरण कहते हैं। तो इस अपघटन की प्रक्रिया के अंतर्गत जो ह्यूमस का निर्माण होता है, ह्यूमस दो प्रकार का होता है।
मोर ह्यूमस और मल ह्यूमस। मोर ह्यूमस जो होता है, मिट्टी की ऊपरी जो परत होती है मोर ह्यूमस की, वो अम्लीय प्रकृति की होती है, जबकि मल ह्यूमस में मिट्टी की ऊपरी सतह होती है वो क्षारीय प्रवृत्ति की होती है। मोर ह्यूमस के अंदर अपघटनकारी जीवों का मृदा के अंदर अभाव देखने को मिलता है, वहीं मल ह्यूमस में अपघटनकारी जीव अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। मोर ह्यूमस वाली मृदा के अंतर्गत कार्बनिक पदार्थों के अपघटन की जो अभिक्रिया होती है वह काफी धीमी गति से संपन्न होती है। वहीं मल ह्यूमस के अंतर्गत ये अपघटन की अभिक्रिया जो जीवों के द्वारा संपन्न होती है वो तीव्र गति से संपन्न होती है। नेक्स्ट हम देखें तो मोर ह्यूमस जो के अंतर्गत जो पादप भाग होते हैं वो जो अपघटन की क्रिया जो लीटर होता है उसको वो अपघटित हो जाता है, लेकिन उसको है जो वो पूर्ण अपघटन नहीं होकर के आंशिक अपघटन होता है, जिसके फलस्वरूप उसके भागों की पहचान की जा सकती है। लेकिन मल ह्यूमस के अंतर्गत लिटर जो होता है उसके अंतर्गत प्लांट पार्ट्स पार्ट्स की पहचान करना मुश्किल होता है, क्योंकि यहाँ पर अपघटन की क्रिया काफ़ी तेजी से होती है। मोर ह्यूमस के अंतर्गत खनिज लवण कम मात्रा में पाए जाते हैं, जबकि मल ह्यूमस में ह्यूमस के अंतर्गत खनिजीकरण की प्रक्रिया के दौरान अधिक मात्रा में खनिजों की, खनिज लवणों की प्राप्ति होती है। मोर ह्यूमस के अंतर्गत देखा ह्यूमन ह्यूमस की सतह कठोर एवं नॉन पोरस होती है, जबकि मोर ह्यूमस सॉरी मल ह्यूमस के अंदर ह्यूमस की जो मृदा होती है वो लूज एवं पोरस होती है, छिद्रित। मोर ह्यूमस पेड़ पौधों की अच्छी पैदावार के लिए उपयोगी होती है, मल उपयोगी सॉरी उपयोगी नहीं होती है या फिर इतनी उपयोगी नहीं होती है, जबकि मल ह्यूमस जो होती है इस मल ह्यूमस ये पौधों की वृद्धि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है। मृदा जीव, मृदा के अंदर पाए जाने वाले जीवों को मृदा जीव कहते हैं, जिसके अंतर्गत वनस्पति जात और जंतु जात दोनों को शामिल किया जाता है।
मृदीय आवास के अंतर्गत हम देखें तो वनस्पति जात के अंतर्गत शैवाल, नीलहरित शैवाल, जीवाणु, मृदा कवक, एक्टिनोमाइसिटीज, मूलाभास, है ना, रूट्स एटसेट्रा। वहीं जंतु समूह की बात करें तो प्रोटोजोआ, रोटिफर्स, निमेटोड्स, टर्माइट्स, केंचुए, ऑर्थोपोड्स, मोलस्क, इसके अलावा बिल बनाकर रहने वाले प्राणी जैसे सरीसृप, मोल्स, चूहे आदि। ये सभी वनस्पति जात एवं प्राणी जात मिलकर के मृदा जीव का गठन करते हैं। मृदा जल। वापस हम देखते हैं कि जो मृदा जीव होता है उनका बहुत अधिक महत्व होता है। जमीन के अंदर कार्बनिक पदार्थों का जो अपघटन होता है, अपघटन की प्रक्रिया में इन जीवों का बहुत अधिक महत्व होता है। पेड़ पौधे जंतुओं के जो कार्बनिक अवशेष होते हैं उनका उपयोग सूक्ष्म जीव अपने पोषण के लिए करते हैं। बदले में ये सूक्ष्म जीव इन कार्बनिक पदार्थों का अपघटन करके इन जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल कार्बनिक पदार्थों में परिवर्तित कर देते हैं, जिसके फलस्वरूप खनिजीकरण की प्रक्रिया संपन्न होती है और पृथ्वी में इन खनिज तत्वों के लवणों की पुनः आपूर्ति होती रहती है। कई जीव जो कि अपमार्जक के रूप में कार्य करते हैं, ठीक है ना, और इन्हें हम प्राकृतिक अपमार्जक कहते हैं, जो कि इन सड़े गले पेड़ पौधों और जंतुओं के अवशेषों को अपघटित कर उन्हें अपने घटकों में बदल देते हैं। ऐसे जीवों को हम प्राकृतिक अपमार्जक कहते हैं। नाइट्रोजन स्थिरीकरण की बात करें तो राइजोबियम और अन्य जीवाणु प्रजातियां हैं, वो मृदीय आवास के अंतर्गत वायवीय एवं अवायवीय परिस्थितियों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण को संपन्न करती है।
इसके अलावा कई नील हरित शैवाल प्रजाति जैसे नोस्टॉक, एनाबिना, ओसिलेटोरिया इत्यादि भी होती है जो जलीय आवासों के अंतर्गत नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करती है। अनेक कवक और जीवाणु, विशेषकर बेसिडियोमाइसिटीज की जो कुछ सदस्य मिट्टी में उगने वाले पेड़ पौधों की जड़ों के आसपास के क्षेत्र में, जैसे कि हम राइजोस्फीयर में पाए जाते हैं और इनके जो कवक जाल होते हैं वो कुछ विशिष्ट प्रकार के ग्रोथ हार्मोन्स का स्राव करते हैं, जिसका उपयोग पौधों की जड़ों के द्वारा किया जाता है। कुछ सूक्ष्म जीवों के द्वारा विभिन्न प्रकार के हानिकारक पदार्थों का स्रावण किया जाता है, जिसके फलस्वरूप मृदा में उगने वाले पेड़ पौधे के लिए अत्यंत घातक होते हैं। जैसे हम बात करें एल्कलॉइड्स, कार्बनिक अम्ल एवं अन्य कई विषैले पदार्थ है जैसे वेनिलिन आदि का निर्माण है जो इन माइक्रोब्स के द्वारा किया जाता है। इनके उदाहरण की हम बात करें तो फ्यूजेरियम लाइनाई एक कवक है जिसके द्वारा हाइड्रोसाइनिक अम्ल का सिक्रेशन किया जाता है और फ्यूजेरियम द्वारा इस हाइड्रोसाइनिक एसिड के स्राव से अलसी के पौधे मुरझा जाते हैं। इसी प्रकार से हम देखते हैं फ्यूजेरियम की एक और जाति है फ्यूजेरियम न्यूडम के द्वारा अरहर की जो फसल होती है उस पर बुरा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि फ्यूजेरियम न्यूडम के द्वारा फ्यूजेरिक अम्ल का स्राव किया जाता है जो कि अरहर के पौधों को खत्म कर देता है। इसके अलावा कवक मूल गठबंधन जिसको हम बोलते हैं माइकोराइजा, जहाँ पर उच्च वर्गीय पौधों की जड़ें और कवकों के बीच बीच में एसोसिएशन होता है, जिसके फलस्वरूप कवक को आवास एवं भोजन की प्राप्ति होने के साथ साथ उच्च वर्गीय पादपों को जल एवं खनिज लवण की आपूर्ति करने में ये कवक सहायता करते हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं मृदा जल की। तो मृदा के अंदर मृदा जल मृदा कणों के बीच स्थित जो अवकाश होते हैं उन अवकाश के अंतर्गत पाए जाते हैं। साथ साथ भूमि की परतें जो विभिन्न परतें होती हैं, परतों पर है जो जल है जो जलाशय या जल स्तर के रूप में पाया जाता है। वैज्ञानिकों द्वारा मृदा जल को कई प्रकारों को बांटा गया है, जिसके अंतर्गत गुरुत्वीय जल सबसे पहले, बरसात के समय हम देखते हैं वर्षा जल का कुछ हिस्सा मृदा कणों के बीच उपस्थित छिद्रों से होता हुआ धीरे धीरे जमीन की ओर नीचे की तरफ बढ़ता है और ये गुरुत्व बल के प्रभाव के कारण भूगर्भ में ग्राउंड वाटर लेवल तक पहुँच जाता है, इसलिए हम इसको गुरुत्वीय जल कहते हैं। बाह्य जल या रन अवे वाटर वर्षा की अवधि में जब बरसात का अधिकतर पानी होता है जमीन के ऊपर बहने लगता है, ठीक है, जिसे हम बाह्य जल या बहता हुआ जल कहते हैं। आर्द्रता जल मृदा कणों की कोलाइडी प्रकृति के कारण मृदा कणों के चारों ओर जल की एक थिन लेयर आवृत होती है, ऐसे कहते पतली फिल्म आवृत हो जाती है। और मृदा की शुष्कता परिस्थिति में ये अपनी कोलाइडी विशेषता के कारण मृदा कण वायुमंडल से नमी की कुछ मात्रा को अवशोषित कर लेते हैं और जल की पतली फिल्म के द्वारा ये मृदा कण ससंजन एवं आसंजन बल के द्वारा कारण जल को आवृत किए रहते हैं। इस प्रकार से मृदा कणों के चारों ओर आवृत जल के अणुओं की जो परत पाई जाती है उसको हम आर्द्रता जल कहते हैं। कैपिलरी वाटर मृदा कणों के बीच में उपस्थित जो अवकाश होते हैं उन स्थानों में पाए जाने वाले जल की मात्रा को हम कैपिलरी वाटर कहते हैं। मृदा कणों के बीच में पाए जाने वाले जो अवकाश होता है छिद्र, यह जो केशिका नली के समतुल्य होता है, इसलिए इन आवासों में पाए जाने वाले वाटर को हम कैपिलरी वाटर कहते हैं। पौधों के लिए उपलब्ध होने वाला जल यही कैपिलरी वाटर ही होता है, जिसका पौधे के मूल रोम भाग के द्वारा अवशोषण किया जाता है।
उसके बाद में रासायनिक बंधित जल। मृदा कणों के कुछ खनिज तत्वों के अणुओं के साथ जल की अति अल्प मात्रा भी प्रबल रासायनिक बंधों के द्वारा संबंध रहती है, जैसे लोह एवं एल्यूमिनियम इत्यादि की उपस्थिति में। इस प्रकार का मृदा जल पौधों के लिए अनुपयोगी होता है, जो कि रासायनिक रूप से बंधित होता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि मृदा जल की वह मात्रा जो पौधों की जड़ों या अन्य भूमिगत भागों जैसे मूलाभासों के द्वारा प्राप्त की जाती है, उसे हम प्राप्य जल कहते हैं। तथा मृदा जल की वह श्रेणी या प्रकार जो पौधों के लिए पूर्ण रूप से अनुपलब्ध होती है, उसे हम अप्राप्य जल कहते हैं। विभिन्न वैज्ञानिकों के अनुसार जमीन में पाए जाने वाले जल की कुल मात्रा को होलार्ड कहते हैं और इसमें से, इस होलार्ड में से उपलब्ध जल की वह मात्रा जिसका उपयोग पौधों के द्वारा किया जाता है उसे क्रिशार्ड कहते हैं एवं पौधों के लिए अप्राप्य जल को इकार्ड कहते हैं। तो इस प्रकार से हम देखते हैं जो क्रिशार्ड यानी पौधों के लिए प्रकृति में और मृदा, मृदीय आवास में उपलब्ध जो जल होता है उसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि होलार्ड माइनस इकार्ड, ठीक है ना, इक्वल टू क्रिशार्ड। तो होलार्ड में से अगर इकार्ड पोर्शन को हम माइनस कर रहे हैं तो हमें क्रिशार्ड प्राप्त होगा, अर्थात पौधों के लिए अवेलेबल जल की मात्रा का हमें इससे मालूम पड़ता है। धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत हम मृदा के बारे में हम अभी तक इसके बारे कारकों के बारे में पढ़ चुके हैं। अब इससे आगे हम पारिस्थितिकी कारकों के अंतर्गत जैविक कारक के बारे में अध्ययन करेंगे।
पारिस्थितिकी कारक हम शुरू में पढ़े थे, दो प्रकार के होते हैं, अजैविक और जैविक। तो अजैविक कारकों के अंतर्गत हमने जलवायु कारक जो कहते हैं मुख्यतः, उन जलवायु कारकों के अंतर्गत हमने विभिन्न कारकों के बारे में अध्ययन किया। अब हमें जो पारिस्थितिक कारकों की दूसरी श्रेणी है जैविक कारक, उनके बारे में अध्ययन करेंगे।